white sauce pasta, जिसे बच्चे और बड़े दोनों ही बहुत पसंद करते हैं। तो बिल्कुल restaurant jaisa white sauce pasta हम घर पर कैसे रेडी कर सकते हैं, चलिए हम देख लेते हैं।
White
sauce pasta बनाने के लिए सबसे पहले हम इस तरह का पास्ता ले लेते हैं। आप छोटे साइज़ का मैक्रोनी टाइप का पास्ता भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैं डेढ़ कटोरी पास्ता ले रही हूँ, आप चाहे तो कम भी ले सकते हैं। अब एक बोल में तीन से चार कटोरी पानी डालकर उसे पहले हम बॉईल कर लेते हैं और उसके बाद हम उसमें थोड़ा सा नमक और आधी से एक चम्मच तेल डाल लेते हैं। इसके बाद हम इसमें पास्ता ऐड कर लेते हैं और पास्ता को हमें 70 से 80 परसेंट बॉईल करना है। यहाँ पर हमें ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि तेल हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, आधी से एक चम्मच, उससे ज़्यादा तेल हमें नहीं डालना है। पास्ता 80 परसेंट बॉयल हुआ है कि नहीं ये मैं आगे आपको बताऊंगी कि आप कैसे पता करेंगे। अभी हमारा पास्ता 80 परसेंट बॉयल हो चुका है। हम इसका पानी छान कर अलग कर लेते हैं और इसे एक बार ठंडे पानी से भी निकाल लेते हैं। ठंडे पानी से निकालने से क्या होगा, जो भी इसमें चिपचिपापन होगा वो निकल जाएगा और पास्ता बिल्कुल खिला खिला बनेगा। ये देखिए, मैंने इसे ठंडे पानी से निकाल लिया है। जब पास्ता को इस तरीके से काटा जाता है तो वो आराम से कट जाता है, मतलब समझ लीजिए कि पास्ता बॉईल हो चुका है। अब हम वाइट सॉस तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए एक कढ़ाई में हम ले लेंगे तीन चम्मच बटर और तीन चम्मच मैदा। जितनी क्वांटिटी में हम बटर ले रहे हैं उतनी क्वांटिटी में हमें मैदा भी लेना है, तभी बिल्कुल परफेक्ट वाइट सॉस बनकर रेडी होगी। तो इसका आप विशेष ध्यान रखिएगा। इसके बाद हमें इसे तीन से चार मिनट के लिए भुनना है, बिल्कुल लो फ्लेम में, ताकि मैदा बिल्कुल भी कढ़ाई में न लगे। इसे लगातार चलाते हुए हमें भुनना है। चार मिनट हो चुकी है। ये देखिए, इस तरीके का टेक्सचर इसका दिखेगा, मतलब आप समझ लीजिए कि मैदा भुन चुका है। बिल्कुल परफेक्ट वाइट सॉस बनाने के लिए मैदे को थोड़ा सा भूनना बहुत ज़रूरी है ताकि उसका कच्चापन निकल जाए। ये देखिए, मैदा भुन चुका है। अब हम इसमें एक कटोरी दूध ऐड कर लेते हैं। दूध ऐड करते टाइम हमें बहुत ध्यान रखना है कि इस समय अगर हम लगातार इसे नहीं चलाएंगे तो इसमें लम्ब्स पड़ जाएंगे। जैसे जैसे हम इसमें दूध डालते हैं वैसे वैसे इसे बहुत तेज़ी से चलाते जाना है। ये देखिए, लगातार चलाते जाइए तो इसमें लम्ब्स नहीं पड़ेंगे। अगर लम्ब्स पड़ भी जाते हैं तो इस तरीके से आप प्रेस कर लीजिए, उन्हें दबाते जाइए तो सारे लम्ब्स निकल जाते हैं। ये मैं आपको दिखाती हूँ कितना स्मूथ टेक्सचर बन गया है इसका, लम्ब्स नहीं है बिल्कुल भी। इसी तरह का बिल्कुल वाइट सॉस होना चाहिए। अब आप कैसे पता करेंगे कि ये बिल्कुल रेडी है? इस तरह की एक चम्मच ले लीजिए, उसे आप इसे कोट कर कर देखिए, पीछे अच्छी तरीके से कवर कर रहा है, मतलब कि वाइट सॉस रेडी है।
अब हम इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा नमक, बिल्कुल थोड़ा सा चुटकी भर नमक, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और थोड़ी सी ऑरेगेनो और इन सभी को इसमें मिक्स कर देते हैं। इससे जो वाइट सॉस है बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी बन जाती है। अब हम इसमें डालेंगे चीज़, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैंने अमूल की क्यूब वाली चीज़ ली है, आप चाहें तो मोज़रेला भी ले सकते हैं। चीज़ डालने के बाद इसे मिक्स कर लेते हैं। वाइट सॉस बिल्कुल रेडी है। चलिए अब हम दूसरी तरफ चलते हैं। यहाँ पर हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल और अब हम उसमें डाल लेते हैं थोड़े से प्याज स्क्वायर शेप में कटे हुए। आप चाहें तो इसे बारीक भी काट सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है। अब हम इसमें डाल लेते हैं तीन से चार हरी मिर्च लंबी कटी हुई और उसके बाद हम डाल लेते हैं ग्रीन कैप्सिकम और रेड कैप्सिकम। यहाँ पर कैप्सिकम आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप चाहें तो एक भी ले सकते हैं और आधी भी ले सकते हैं और इन्हें बारीक भी चॉप कर सकते हैं और बड़ा भी रख सकते हैं। सभी को हम दो मिनट के लिए भूनेंगे। इन्हें हमें क्रंची ही रखना है, बहुत ज़्यादा इन्हें नहीं भूनना है। इसके बाद हम इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार और अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं पास्ता जो कि हमने बॉईल कर कर रखा था, ताकि पास्ता में भी थोड़ा बहुत नमक आ जाए। वैसे तो पास्ता बॉईल करते टाइम हमने इसमें नमक डाला था, लेकिन जब हम मसालों के साथ इसे भूनते हैं तो थोड़ा सा इसका भी टेस्ट इसमें आ जाता है। इसलिए सबसे पहले आप इन मसालों में इसे भून लीजिए। अब उसके बाद जो हमने वाइट सॉस रेडी कर कर रखी थी वो हम इसमें ऐड कर लेते हैं। उम्मीद है फ्रेंड्स कि आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अब हम इस वाइट सॉस में पास्ता को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं पास्ता कितना क्रीमी लग रहा है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा creamy pasta बनकर रेडी हुआ है। बहुत ज़्यादा हमें इसमें वाइट सॉस नहीं डालनी है, नहीं तो ये रेस्टोरेंट जैसा नहीं लगेगा। रेस्टोरेंट में जो पास्ता दिया जाता है उसमें वाइट सॉस बहुत ज़्यादा नहीं डाली जाती, बिल्कुल परफेक्ट इसी तरह का पास्ता आपको मिलेगा रेस्टोरेंट में। तो आप रेस्टोरेंट्स में खाने की बजाय आप घर पर इसे बिल्कुल आसानी से तैयार कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। मैं इसी तरह की नई नई रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करती हूँ और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि इससे जो भी मेरा वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिल जाएगा। तो चलिए हम इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.